बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dagar education में। आज हम क्लास ट्वेल्थ बुक अंतरा का काव्य खंड करेंगे, जिसका नाम है ek kam, और इस कविता के कवि विष्णु खरे जी हैं। तो आइए पहले इनके जीवन परिचय के बारे में जान लेते हैं। विष्णु खरे जी का जन्म 1940 में छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में हुआ था और इनकी मृत्यु 2018 में हुई। क्रिश्चियन कॉलेज इंदौर से इन्होंने 1966 में अंग्रेजी साहित्य में एमए की। उन्नीस सौ बासठ से तिरसठ में इन्होंने इंदौर समाचार पत्र में उप संपादक का कार्य भी किया। उन्नीस सौ तिरसठ से पिचहत्तर तक मध्य प्रदेश और दिल्ली महाविद्यालय में इन्होंने पढ़ाया भी था। उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में लघु पत्रिका व्यास का संपादन भी किया। उन्नीस सौ पिचासी से नव भारत टाइम में संपादक के पद पर भी विष्णु खरे जी ने कार्य किया। उन्नीस सौ तिरानवे में जोधपुर नव भारत टाइम के संपादक के रूप में भी इन्होंने कार्य किया था। अब इनकी कुछ रचनाएं हैं। अनौपचारिक रूप से इन्होंने 1956 में लिखना शुरू किया था, यानी इन्होंने किसी भी तरीके से ऑफिशियल रूप से लिखना शुरू नहीं किया था ऑफिशियल तरीके से। इनका पहला प्रकाशन टी एस इलियट का अनुवाद मारू प्रदेश और अन्य कविताएं 1960 में लिखी थी इन्होंने, और इनका दूसरा कविता संग्रह 1970 में प्रकाशित हुआ था। तीसरा संग्रह इनका खुद अपनी आंख 1978 में प्रकाशित हुआ। चौथा संग्रह सबकी आवाज़ के पर्दे में उन्नीस सौ चौरानवे में प्रकाशित हुआ और पांचवा संग्रह इनका पिछला बाकी तथा छठ काल और अवधि के दरमियान प्रकाशित हुआ। इन्होंने विदेशी कविताओं का हिंदी तथा हिंदी अंग्रेजी अनुवाद सबसे ज़्यादा किया, यानी जो विदेशी कविताएं थी वो अंग्रेजी में थी और इन्होंने उसको हिंदी में ट्रांसलेट किया। अब इनके कुछ पुरस्कार हैं। इनको फिनलैंड के राष्ट्रीय सम्मान knight of the order of the white rose से सम्मानित किया गया था। इनको रघुवीर सहाय सम्मान भी मिला था, शिखर सम्मान भी दिया गया था, हिंदी अकेडमिक दिल्ली का साहित्य सम्मान भी दिया गया और मैथिली शरण गुप्त सम्मान भी इनको दिया गया था। तो ये इनके प्रमुख पुरस्कार रहे हैं। अब आते हैं कविता के सारांश पर। इस कविता में उन्नीस सौ सैंतालीस की आज़ादी के बाद का वर्णन किया है कि किस तरीके से अमीर लोगों ने छल कपट से गलत तरीके से पैसा कमाना शुरू कर दिया है। यानी जो अमीर लोग हैं वो बिल्कुल अमीर बन गए हैं और जो गरीब हैं वो बिल्कुल ही गरीब बनकर रह गए हैं। आज़ादी के बाद लोगों ने धोखाधड़ी से पैसा कमाना शुरू किया और अमीर लोग गलत तरीके से पैसे कमाकर अपने आप को अमीर बताते हैं कि हम अमीर हैं। और कवि बताते हैं कि आज के समय में जो लोग ईमानदार हैं वही गरीब हैं, जो छल कपट से पैसा कमाता है वो तो बहुत जल्दी अमीर बन जाता है। अमीर बनने की होड़ में लोगों ने अपनी वास्तविकता को ही खो दिया है, अपने स्वाभिमान को ही खो दिया है। यानी वो ये नहीं देखते कि क्या चीज़ ठीक है क्या चीज़ गलत है, बस उनकी आंखों पर ये पट्टी बंधी हुई है कि हमें पैसा कमाना है, हमें अमीर बनना है और हमें आज के दौर में आगे निकलना है, और फिर वो गलत तरीके से पैसे कमाकर अपने आप को अमीर बताते हैं। तो देखते हैं पहली पंक्तियों में कवि क्या कहते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से इतने लोगों को इतने तरीके से आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील होते देखा है कि अब जब आगे कोई हाथ फैलाता है 25 पैसे एक चाय या दो रोटी के लिए, तो जान लेता हूँ मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है।
इन पंक्तियों में कवि बताते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद लोगों ने बहुत गलत तरीके से पैसा कमाना शुरू कर दिया। लोग छल कपट से पैसा कमाते हैं और फिर अपने आप को अमीर बताते हैं। यानी अमीर लोग गलत तरीके से पैसा कमाकर, छल कपट से पैसा कमाकर और फिर बताते हैं कि हम अमीर हैं। आज के समय में कवि को लगता है कि जो व्यक्ति दूसरे के सामने हाथ फैला रहा है, भीख मांग रहा है, वो व्यक्ति आज के समय में ईमानदार है, क्योंकि उस व्यक्ति ने छल कपट का रास्ता, बेईमानी का रास्ता नहीं अपनाया है, वो आज भी ईमानदार है। अगर वो चाहते तो बेईमानी से पैसा कमा सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। अगर कोई उनके सामने हाथ फैलाता है तो कवि सोचते हैं कि यह वही आदमी है, वही बच्चा है या वही औरत है जिसने आज तक बेईमानी का रास्ता नहीं अपनाया, तभी ये 25 पैसों के लिए और दो रोटी के लिए मेरे सामने हाथ फैला रहे हैं। तो इस तरीके से कवि कहते हैं कि आज के समाज में जो लोग धोखाधड़ी, बेईमानी, गलत तरीके से पैसे कमाते हैं वो धनी बन जाते हैं और जो ईमानदारी से काम करते हैं वो गरीब रह जाते हैं। अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं कि मानता हुआ कि हाँ मैं लाचार हूँ, कंगाल या कौड़ी, या मैं भला चंगा हूँ और कमज़ोर और एक मामूली धोखेबाज, लेकिन पूरी तरह तुम्हारे संकोच, लज्जा, परेशानी या गुस्से पर आश्रित तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज्ज और निराकांक्षी। यहाँ पर कवि अपने आप को लाचार, कमज़ोर और धोखेबाज बताते हैं कि मैं चाहते हुए भी ईमानदार लोगों की मदद नहीं कर पा रहा, बस केवल उनको दूर खड़ा होके देख रहा हूँ। ईमानदार लोग परेशानी में हैं, दिक्कत में हैं, लेकिन मैं उनकी मदद करने की जगह बस उनको दूर खड़े होकर देख रहा हूँ। इस प्रकार कमज़ोर व ईमानदार लोगों के लिए वह केवल सहानुभूति दिखा पाते हैं, बल्कि उनकी मदद नहीं कर पाते। और कवि अपने आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाते हैं और कहते हैं कि मैं नंगा और निर्लज्ज हूँ। नंगा और निर्लज्ज का मतलब है कि चाहते हुए भी वो कुछ नहीं कर पा रहे, वो मदद नहीं कर पा रहे, वो केवल बस दूर खड़े होकर देख रहे हैं। अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं कि मैंने अपने आप को हटा लिया है हर होड़ से, मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं। मुझे कुछ देकर या ना देकर भी तुम कम से कम एक आदमी से तो निश्चिंत रह सकते हो। इन पंक्तियों में कवि अपने आप में शर्मिंदगी महसूस करते हैं कि ईमानदार लोग परेशानी में हैं, दिक्कत में हैं, मैं फिर भी उनकी मदद नहीं कर पा रहा, केवल उन्हें दूर खड़ा होकर देख रहा हूँ। फिर कवि कहते हैं कि तुम चिंता मत करो, अगर मैं तुम्हारी मदद नहीं कर पा रहा तो मैं तुम्हारे संघर्ष के रास्ते में किसी भी तरीके की बाधा भी उत्पन्न नहीं करूँगा, तुम निश्चिंत होकर अपना कार्य करते जाओ। तो कवि यहाँ पर अपने आप में शर्मिंदगी महसूस करते हुए यह सब कहते हैं कि मैं चाहते हुए भी कुछ नहीं कर पा रहा। फिर कवि अपने आप को उनसे दूर कर लेते हैं, उनके संघर्ष के रास्ते से दूर कर लेते हैं कि मैं तुम्हारे रास्ते में किसी भी तरीके की कठिनाई या दिक्कत उत्पन्न नहीं करूँगा।
अब आते हैं कविता के विशेष पर। इस कविता में भ्रष्टाचारी लोगों की निंदा की है, यानी जो गलत तरीके से पैसे कमाते हैं, भ्रष्टाचार करते हैं, समाज में धोखाधड़ी करते हैं, गलत तरीके से धन कमाकर अपने आप को अमीर बताते हैं, उन सब की निंदा की है। आज़ादी हासिल करने के बाद सब कुछ वैसा नहीं रहा जैसा कि हमारे सेनानियों ने सोचा था कि हमारी आज़ादी के बाद हमारा देश ऐसा होगा। वास्तव में वैसा नहीं रहा, लोगों ने गलत कार्य करना शुरू कर दिया। इस कविता में भाषा सरल और सहज है, अनुप्रास अलंकार का भी बहुत सुंदर प्रयोग किया है और यह कविता छंदमुक्त है। इस कविता में हाथ फैलाने जैसे मुहावरे का भी प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर कविता ख़त्म होती है। THANKYOU FOR WATCHING. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।